अस्सलाम वालेकुम। sabas best classes में आज हम इंशाअल्लाह शेज़वान पेस्ट या Schezwan Chutney बनाना सीखेंगे। ये शेज़वान पेस्ट एक बावर्ची की रेसिपी है और ये बहुत सारे इंडो चाइनीज़ रेसिपीज़ में यूज़ होता है। अगर आपको ये शेज़वान पेस्ट पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके हमें कोऑपरेट कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वन टाइम यानी सिर्फ एक बार सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी ज़रूर दबाइए ताकि हमारी रेसिपीज़ आप तक जल्द से जल्द पहुंच पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं इस मज़ेदार से शेज़वान पेस्ट को बनाना। तो ये आधा कप लाल मिर्च पाउडर है और ये अदरक है छील कर रखी हुई और लहसुन है ये भी छील कर रखा हुआ है और 20 लाल मिर्चें हैं सूखी वाली और ये विनेगर यानी सिरका है एक कप और एक कप टोमेटो सॉस है, आधा कप डार्क सोया सॉस है और एक टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर है। एक कप तेल ले लीजिए, कोई भी वेजिटेबल ऑयल चलेगा। नमक लीजिए दो टेबलस्पून के आसपास या फिर टेस्ट के हिसाब से और एक टीस्पून काली मिर्च पाउडर, एक टीस्पून वाइट पेपर पाउडर और रेड बुश कलर है, ये ऑप्शनल है, आप इसे अवॉइड कीजिए ज़्यादातर, और एक टीस्पून एजिनोमोटो। यहाँ पर देखिए क्रश की हुई अदरक है, बिल्कुल खीमे की तरह। ये आधा कप क्रश की हुई अदरक हमने लेनी है और आधा पौन कप क्रश किया हुआ गार्लिक हमने लेना है यानी लहसुन। ये लहसुन को भी बिल्कुल बारीक खीमे की तरह कट किया हुआ है। तो ये पौन कप लहसुन है, आधा कप अदरक और ये कोथमीर यानी हरे धनिए की डंडियाँ हैं जो बारीक कट करके रखी हैं, ये दो टेबलस्पून हैं। इन्हें हम लाल मिर्चों के साथ पीस लेंगे, लेकिन पहले लाल मिर्चों को हम बॉईल यानी उबाल लेते हैं। तो उबालने के लिए हमने एक बर्तन में पानी रखा, उसे गर्म किया और उसके बाद हमने इसमें लाल मिर्चें डाल दी। लाल मिर्चों को हमें नर्म होने तक उबाल लेना है। जब लाल मिर्चें नर्म हो जाएंगी तब आप इसे निकाल लीजिए और इसमें ये हरे धनिए की डंडियाँ डालकर इसे पीस लीजिए। इस तरह से थोड़ा सा मोटा-मोटा पीस लीजिए। उसके बाद एक कढ़ाई में तेल गरम कीजिए। जो एक कप तेल हमने बताया था वो एक कप तेल गरम कीजिए और उसके उसमें आप दो करन फूल यानी स्टार एनिस डाल दीजिए। स्टार एनिस अच्छी तरह से फ्राई होने चाहिए। जब स्टार एनिस ब्लैक हो जाएंगे यानी काले हो जाएंगे तब आप इसे निकाल लीजिए। तेल में स्टार एनिस का यानी करन फूल का फ्लेवर आ जाएगा और स्टार एनिस को आप निकाल लीजिए। और उसके बाद इसमें ये क्रश किया हुआ गार्लिक यानी लहसुन डाल दीजिए। और अब आंच को धीमा कीजिए। गैस का जो फ्लेम है उसे हमें धीमा करना है और धीमा करके आपने इसमें अदरक डाल देनी है क्रश की हुई। इसे भी धीमी आंच पर कुछ देर पकाइए।
अब इसमें पिसी हुई लाल मिर्च और जो हरे धनिए की डंडियाँ थी वो हमने डाल देनी है, यानी हरा धनिया और लाल मिर्च का पेस्ट हमने डाल दिया। और अब थोड़ा सा सिरका मिक्सर के जार में डालिए ताकि जो लगी हुई मिर्ची का पेस्ट है मिक्सर को वो इसमें चला जाए। तो हमने सिरके के साथ लाल मिर्च का पेस्ट इसमें ऐड किया और अब धीमी आंच पर इसे पका लीजिए। लाल मिर्च पाउडर डाल दीजिए, इसे भी धीमी आंच पर पकाइए। और ये टोमेटो सॉस हमने इसमें ऐड किया, सोया सॉस डाल दीजिए, एजिनोमोटो डालिए। आप इसे स्किप भी कर सकती हैं एजिनोमोटो को। और यहाँ पर हमने काली मिर्च पाउडर डाल दिया, वाइट पेपर पाउडर डालिए और सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कीजिए और धीमी आंच पर पका लीजिए। अब बचा हुआ विनेगर मीन्स सिरका डाल दीजिए। देखिए आधा कप पानी लीजिए, उसमें एक टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर डालिए और इसे मिक्स कीजिए। और इस कॉर्नफ्लोर के घोल या स्लरी को हम शेज़वान पेस्ट में ऐड कर देंगे। अब आधा टीस्पून शक्कर डाल दीजिए। अगर आपको मिठास ज़्यादा नहीं पसंद है तो शक्कर ना डालिए। और उसके बाद नमक डालिए टेस्ट के हिसाब से, क्योंकि ऑलरेडी सॉसेस में नमक होता है, इसीलिए थोड़ा टेस्ट करके डालिए। धीमी आंच पर इसे फिर से पकाइए। और ये कॉर्नफ्लोर की स्लरी मीन्स कॉर्नफ्लोर का घोल इसमें ऐड कीजिए। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कीजिए और धीमी आंच पर पका लीजिए। अगर आप चाहें तो इस स्टेज पर कलर डाल सकते हैं, लेकिन मैंने कलर नहीं डाला। कलर डालेंगे तो ये लाल दिखेगा, लेकिन हमें ज़रूरत नहीं है कलर डालने की। तो देखिए यहाँ पर ये शेज़वान पेस्ट या Schezwan Chutney बिल्कुल तैयार है। आप इसे किसी भी इंडो चाइनीज़ रेसिपीज़ जैसे कि नूडल्स है, शेज़वान शेज़वान राइस है, ऐसी बहुत सारी रेसिपीज़ के लिए आप यूज़ कर सकती हैं। और मैं अपने आने वाले जो स्ट्रीट फूड सीरीज़ यानी स्ट्रीट फूड सीरीज़ के जो रेसिपीज़ है उसमें हम ये शेज़वान पेस्ट यूज़ करेंगे। तो आपको ये कैसा लगा? इंशाल्लाह फिर मिलेंगे एक नई और यूज़फुल रेसिपी के साथ। Thank you.
अस्सलाम वालेकुम। sabas best classes में आज हम इंशाल्लाह कैरी की बहुत ही मज़ेदार चटनी बनाएंगे। तो ये चटनी अगर आपको पसंद आती है तो इसे लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और वन टाइम हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए इसे हम बनाना शुरू करते हैं। ये बहुत ही ज़बरदस्त चटनी है। तो चलिए इसके लिए हम लेंगे ये दो कैरी, ये आधा किलो कैरी है। इसका हम सबसे पहले छिलका उतार लेंगे। ये खट्टी कैरी लीजिए और इसका जो है छिलका निकाल लीजिए और छिलका निकाल कर इसके बारीक टुकड़े कर लीजिए इस तरह से। अब देखिए यहाँ पर हमने आधा कप कड़ी पत्ते लिए हैं, सूखी लाल मिर्ची ली है, नमक टेस्ट के हिसाब से लेना है और मेथी दाना है एक टीस्पून, एक टीस्पून ज़ीरा है और एक टीस्पून हमने इसमें से उड़द दाल लेना है, एक टीस्पून राई है और एक टेबलस्पून धनिया पाउडर है। ये लाल मिर्च है एक टेबलस्पून हमको लेना है, एक टेबलस्पून तिल लेनी है और एक टीस्पून चना दाल है। ये अदरक है चार इंच की और दो टेबलस्पून लहसुन लेना है। अब एक कढ़ाई में तेल गरम कीजिए आधा कप और उसके बाद आप इसमें राई डाल दीजिए। राई को क्रैकल होने दीजिए, मीन्स चटकने दीजिए और जब राई चटकेगी यानी क्रैकल हो जाएगी उसके बाद आप इसमें उड़द दाल यानी माश की दाल डालिए। फिर उसके बाद चना दाल डाल दीजिए और देखिए ज़ीरा डाल दिया हमने। फिर मेथी दाना डालिए। इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मीडियम फ्लेम पर फ्राई कीजिए। फिर कड़ी पत्ते डालिए, सूखी लाल मिर्चें डाल दीजिए। देखिए हमने गैस का जो फ्लेम रखा है वो मीडियम रखा है। अब हमने देखिए अदरक और लहसुन डाल दिया, अदरक के टुकड़े करके डाल दिए हैं हमने और हल्दी डाल दीजिए आधा टीस्पून। देखिए नमक डाल दिया गया, ये करीब एक टीस्पून डाला गया है, लेकिन आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकती हैं। और फिर तिल डाल दीजिए और धनिया पाउडर भी डाल दीजिए। आप चाहें तो साबुत धनिया भी डाल सकती हैं। लाल मिर्च पाउडर हमने डाल दिया। इसे बहुत ही मीडियम फ्लेम पर यानी धीमी आंच पर फ्राई कीजिए। फिर उसके बाद आप इसमें कैरी डाल दीजिए कटी हुई। अब आंच को थोड़ा तेज़ कीजिए और इसे फ्राई कर लीजिए। बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, बस हमें इसे दो मिनट फ्राई करना है। और फिर आप इसे निकालिए गैस पर से और इसे इसे पीस लीजिए।
इसे हमें बहुत बारीक नहीं पीसना है, बस थोड़ा सा दरदरा पीसना है। देखिए हमने यहाँ पर इसे पीस कर रख लिया है। अब एक दूसरे पैन में तेल गरम कीजिए। ये आधा कप तेल है, आप कोई भी ऑयल ले सकती हैं, कुकिंग ऑयल। अब हमने देखिए तेल गर्म किया, फिर ये पिसी हुई चटनी इसमें ऐड कर दी। इसे अच्छी तरह से फ्राई होने दीजिए। चटनी को आप अच्छी तरह से तेल छूटने तक पका लीजिए। ये चटनी काफ़ी दिनों तक रहती है। आप इसे शीशे में भर कर रखिए, बहुत ज़बरदस्त लगती है और काफ़ी दिनों तक ये अच्छी रहती है। देखिए अब ये हमारी चटनी तैयार हो गई है। साइड से तेल छूटने लगा है और चटनी का कलर भी बदल गया है। तो ये हमारी चटनी बिल्कुल तैयार है। आप इसे किसी मर्तबान में भर कर रख लें, ये काफ़ी दिनों तक अच्छी रहती है। और अगर आपको ज़्यादा दिन प्रिजर्व करना है तो इसमें बस पकते वक्त आधा कप सिरका यानी विनेगर डाल दीजिए, तो ये चटनी इंशाल्लाह काफ़ी दिनों तक अच्छी रहेगी। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.
अस्सलाम वालेकुम। sabas best classes में आज हम इंशाल्लाह आपके रोज़ के menu के लिए एक बहुत ही अलग और मज़ेदार टमाटर की चटनी बनाना सीखेंगे। इसे अगर आप एक बार बनाएंगी तो बार-बार इसी तरह बनाना चाहेंगी। ये वेजिटेरियंस और नॉन वेजिटेरियंस सभी के लिए यूज़फुल है। आप इसे नाश्ते में बनाएं, बच्चों के टिफ़िन के लिए भी आप इसे बना सकती हैं, लेकिन इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और अपनी राय इस रेसिपी के बारे में लिखिए और इस वीडियो को अपने ग्रुप्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके हमें कोऑपरेट कीजिए। और अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। तो देखिए इसके लिए हमने आधा किलो टमाटर लिए हैं, इसे हमें धो लेना है और धोकर हम इसे कट कर लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर कट करके रख लिया है और ये एक टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर हमने लिया है और एक सूखी लाल मिर्च है, सूखी कश्मीरी लाल मिर्च है, ये आप अवॉइड कर सकती हैं, ये लेना ऑप्शनल है। और एक टेबलस्पून हमने अदरक लहसुन पेस्ट लिया और एक टेबलस्पून धनिया पाउडर है, ये सिंपली पिसा हुआ धनिया है जिसे हमने भूना नहीं है। और ये हाफ टेबलस्पून हमने पिसी हुई राई ली है, ये राई को भून कर पिसा गया है। और ये एक टेबलस्पून हमने भुना ज़ीरा पाउडर लिया है और पाव टीस्पून हमने हल्दी पाउडर लिया है। अब एक प्रेशर कुकर लीजिए और इसमें आप टमाटर डाल दीजिए और टमाटर डालने के बाद हमने इसमें एक टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर डाल देना है। लाल मिर्च पाउडर हमने इसमें डाल दिया और एक कश्मीरी लाल मिर्च आप इसमें डाल दीजिए और फिर आधा टेबलस्पून राई पाउडर हमने इसमें डाल दिया। एक टेबलस्पून ज़ीरा पाउडर डाल दीजिए और एक टेबलस्पून धनिया पाउडर इसमें डाल दीजिए। अब एक टेबलस्पून हमने इसमें अदरक लहसुन पेस्ट डाल दिया। पाव टीस्पून हल्दी डाल दीजिए।
और एक टेबलस्पून नमक इसमें डाल दीजिए। इसे अच्छी तरह से मिक्स कीजिए और आप इसे डायरेक्टली ऐसे ही प्रेशर कुकर में गला सकती हैं, लेकिन दाग न लगे इसीलिए हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। बस आधा कप से थोड़ा कम पानी आप इसमें डाल दीजिए। प्रेशर कुकर लगाइए और लगाकर गैस पर रखिए और तीन सीटी होने तक इसे पका लीजिए। तीन सीटी होने के बाद प्रेशर कुकर का ढक्कन निकाल लीजिए। अब देखिए हमने एक टेबलस्पून ज़ीरा लिया है और आधा टेबलस्पून हमने राई ली है और बारह लहसुन की कलियाँ ली हैं और यहाँ पर आठ लाल मिर्ची ली है सूखी और ये पाव टीस्पून हमने मेथी दाना लिया है, पिसा हुआ मेथी दाना है, ये लेना ऑप्शनल है, आप चाहें तो अवॉइड कर सकती हैं। अब एक कढ़ाई को गैस पर रखिए, फिर उसके बाद इसमें आधा कप तेल डालकर गर्म कर लीजिए। उसमें आधा टेबलस्पून राई डालिए। राई को तेज़ आंच पर फ्राई कीजिए। राई जब चटकने लगेगी तब तक हमें इसे फ्राई करना है। अगर राई को हम चटकने यानी क्रैकल होने नहीं देते हैं तो राई कड़वी हो जाती है, इसीलिए इसका क्रैकल होना बहुत ज़रूरी है। राई क्रैकल होने के बाद आप इसमें ज़ीरा डाल दीजिए एक टेबलस्पून। फिर उसके बाद आप इसमें लहसुन की कलियां डाल दीजिए। बारह लहसुन की कलियां जो हमने बताई थी वो लहसुन की कलियां डालकर इन्हें ब्राउन होने तक फ्राई कर लीजिए। ये चटनी बनने के तीन चार घंटे बाद बहुत ज़्यादा मज़ेदार लगती है, ताज़ी भी अच्छी लगती है, लेकिन थोड़ा रखेंगे तो और भी ज़्यादा मज़ेदार लगती है। अब देखिए सूखी लाल मिर्चें डालिए और कड़ी पत्ता डाल दीजिए। गैस की आंच को मीडियम कर लीजिए। जब ये फ्राई हो जाएंगी तब आप गैस को बंद कर लीजिए और इसमें से हम आधा बघार निकाल लेंगे। स्पेशली जो सूखी लाल मिर्चें हैं, कड़ी पत्ता है और थोड़ी सी लहसुन की कलियां हम इसमें से निकाल लेंगे आधी और फिर इसे एक स्टील की कटोरी में रख देंगे। देखिए हमने कुछ बघार बचा कर रखा है और कुछ निकाल लिया है। अब देखिए प्रेशर कुकर को हमने खोल दिया और तेज़ आंच पर थोड़ी देर इसे पका लीजिए। बस पाँच मिनट हमने इसे पका लेना है। अब ये जो बघार था इसमें हम मेथी पाउडर डाल रहे हैं। मेथी पाउडर डालना ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे अवॉइड कर सकती हैं, लेकिन डालेंगी तो खुशबू अच्छी आएगी। अब देखिए जो टमाटर हमने गलाए थे वो टमाटर हमने इस बघार में डाल देने हैं। बघार में डालिए और फिर आप इसे तेज़ आंच पर पका लीजिए। तेज़ आंच पर हमें इसे अच्छी तरह से पकाना है। फिर हमने इसमें आधा टीस्पून नमक डाल दिया है। नमक डालकर भी आप अच्छी तरह पकाइए। अब देखिए मैंने दो इंच की इमली इसमें डाल दी है। इमली अगर आप डालना चाहें तो डालें, अदरवाइज़ इसकी कोई ज़रूरत नहीं, लेकिन अगर टमाटर खट्टे ना हो तो इमली ज़रूर डालिए और इसे अच्छी तरह से सूखने तक पकाइए। देखिए इस तरह से जब पानी कम हो जाएगा, इस तरह से गाढ़ी हो जाएगी, तब तक हमें इसे पकाना है। और पकाने के बाद आप इसे एक डिश में निकाल लीजिए।
और फिर जो बघार हमने बचा कर रखा था वो बघार हमने इस पर डाल देना है। तो बहुत ही ज़बरदस्त खुशबू भी आ रही है। तो देखिए हमने ये बघार इस पर डाल देना है। है ना, ये बहुत ही ज़बरदस्त चटनी, ये टेस्ट में भी बहुत ही बढ़िया है। आप इसे बनाकर ज़रूर देखिएगा, इंशाल्लाह आपको बहुत पसंद आएगी। तो हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। इंशाल्लाह फिर मिलते हैं एक नई और यूज़फुल रेसिपी के साथ। इस चटनी को आप रोटी, चावल, खिचड़ी या पूरी किसी के साथ भी आप सर्व कर सकती हैं। ये बहुत ही बेहतरीन चटनी है। आप इसे अपने बच्चों के टिफ़िन पर दीजिए, नाश्ते में बनाइए, बहुत काम की चीज़ है। तो मिलते हैं फिर, अल्लाह हाफिज़।